जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आप सभी का मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि जो सीरीज़ है उसमें हम पॉलिटी की आज लास्ट क्लास करने वाले हैं। पहले भी क्लास दे चुके हैं जिसमें पूरा हिस्ट्री ख़त्म हो चुका है, पॉलिटी का तीन क्लास आपको मिल चुका है, जहां से मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप उसको पढ़े होंगे तो आप कंटिन्यू दो तीन सेट बनाए होंगे तो उसमें आपको समझ में आया होगा कि यहाँ से क्वेश्चन टच करता है कि नहीं करता है। तो आप सभी इस video में अंत तक बने रहें। सबसे पहले तो video लोग पूरा देखते नहीं हैं भाई मेरे, हम यही बोलते हैं देख लो एक बार, क्या प्रॉब्लम है। अगर इस video से एक क्वेश्चंस भी आपका आ जाता है तो आपके लिए video सफल हो जाएगा। और मुश्किल से video पंद्रह बीस मिनट का होता है, खाना खाते समय देख लो या कभी भी फ्री टाइम में देख लो, क्या दिक्कत है। तो चलिए आप जो है, और हाँ हमारे चैनल को जो है अगर आप नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कर दें, जो video आप देख रहे हो उसको दोस्तों के बीच शेयर कर दो, क्योंकि हमारा टारगेट है जीडी का जो एग्ज़ाम दस तारीख से शुरू होने वाला है उसके पहले तक साइंस का जो है और ज्योग्राफी का पार्ट ख़त्म करने का। तो आज पॉलिटी का लास्ट क्लास है, कल से आपको ज्योग्राफी और साइंस का जीडी जो दो बजे से आज चलने वाला है आप उसमें ज़रूर जुड़ें। हमारे टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़ सकते हैं Rojgar with saket two three seven one पर, ताकि आपको हर एक पीडीएफ मिलता रहे। उस पर आपको हिस्ट्री का पूरा पीडीएफ, पॉलिटी का पूरा पीडीएफ उस पर अवेलेबल है। आप वहां जुड़ करके पीडीएफ अरेंज कर सकते हैं बिना कोई कॉस्ट के। और पीडीएफ आप एक बार ओपन करके देखो, ना हो तो लीव मार दो चैनल को, क्या प्रॉब्लम है। बट आप पीडीएफ एक बार देखो, अगर ना सही लगे तब हमको बताइएगा, और कमेंट जरूर करिएगा कि पीडीएफ कैसा लगा, video कैसा लगा। आज का जो टॉपिक हमारा है वो है भारतीय संविधान में संसद, लोक सभा, राज्य सभा। ये पॉलिटी का आपका लास्ट video है और यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो एक एक क्वेश्चंस जो है इसमें नोट किया हुआ है अच्छे से, आप video को पूरा देखिए तब आपको समझ में आएगा कि हाँ क्वेश्चंस यहाँ से आता है कि नहीं आता है। आगे आप देख सकते हैं कि हमने राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी कि पॉलिटी का जो भी है वो सारा video हमने अपलोड कर दिया है, तीनों पूरा हिस्ट्री अपलोड किया हुआ है आधुनिक भारत से, फिर जो है एंशियंट हिस्ट्री पूरा है, मॉडर्न हिस्ट्री पूरा है, सब कुछ को अपलोड कर दिया गया है। ठीक है, तो चलिए लेट ना करते हुए अब शुरू करते हैं video को। ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन है कि भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है। तो भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति जो है वो हम आपको बताए हैं कि राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है, और ये किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है, अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। किसके तहत? अनुच्छेद छिहत्तर के तहत। उसके बाद है संसद, जो सबसे फेवरेट टॉपिक है संसद। संसद में आपसे पूछेगा कि संसद का गठन किस अनुच्छेद के तहत होता है, तो संसद का गठन अनुच्छेद उन्यासी के तहत होता है। संसद के कितने अंग हैं? तीन अंग हैं। संसद के कितने अंग हैं? तीन अंग। तीन अंग से मिल करके संसद बना है। सबसे पहले राष्ट्रपति, उसके बाद राज्य सभा, उसके बाद लोक सभा। ठीक है, अब यहाँ से आते हैं कि राज्यसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होती है? तो राज्यसभा की अधिकतम संख्या 250 होती है, जिसमें 238 निर्वाचित होते हैं और 12 को राष्ट्रपति मनोनीत करता है। 12 को क्या करता है? राष्ट्रपति मनोनीत करता है। अगर हम वर्तमान की बात करें तो वर्तमान में जो है सदस्य संख्या कितनी है? तो वर्तमान में सदस्य संख्या आपका 245 है, जिसमें 233 निर्वाचित हैं और 12 जो है वो मनोनीत किया हुआ है। 233 में भी दो सौ उनतीस जो है वो राज्यों से है और चार जो निर्वाचित हैं वो संघ शासित क्षेत्रों से हैं। इस बात का खास ख्याल रखिएगा। अब आगे आते हैं कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल। आपसे पूछेगा कि राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है, तो भाई मेरे राज्यसभा का कोई कार्यकाल नहीं होता, क्योंकि वो अविघटित होने वाली संस्था है, उसको कोई तोड़ नहीं सकता है, उसको कोई विघटित नहीं कर सकता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। कितना होता है? छः वर्ष का होता है। और उसके जो एक तिहाई सदस्य हैं, एक बटा तीन सदस्य हैं, वो हर दो वर्ष पर उनको पदमुक्त कर दिया जाता है, यानी कि निकाल दिया जाता, मतलब पदमुक्त कर दिया जाता है। अब आगे आते हैं, राज्यसभा के सदस्य होने की न्यूनतम आयु कितनी है? तीस वर्ष है। लोकसभा के सदस्य होने की न्यूनतम आयु कितनी है? पच्चीस वर्ष है। और राष्ट्रपति बनने की जो है न्यूनतम आयु कितनी है? पैंतीस वर्ष है। इस बात का ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग आते हैं लोकसभा। लोकसभा को हम लोग निम्न सदन भी कहते हैं। लोकसभा को क्या बोलते हैं? निम्न सदन भी कहते हैं, यानी कि इसको हम लोग बोलते हैं जनता का सदन भी इसको हम बोल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट रूप से जनता के चुने हुए प्रतिनिधि जाते हैं। राज्यसभा को हम क्या बोलते हैं? उच्च सदन बोलते हैं। क्योंकि ये रिलेटेड है तो इसी चलते एक ही जगह पर कर दिए हैं। अब आ जाइए, लोकसभा का अधिकतम जो सदस्य संख्या होता है वो कितना होता है? पाँच सौ बावन, जिसमें पाँच सौ पचास निर्वाचित हैं और दो मनोनीत हैं। अब लोकसभा के वर्तमान संख्या की बात करें तो लोकसभा की जो वर्तमान संख्या है, लोकसभा की जो वर्तमान संख्या है वो 545 है, जिसमें 543 जो है निर्वाचित किए गए हैं और दो आंग्ल भारतीय को मनोनीत किया गया है। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब आगे हम लोग आते हैं, अब यहाँ पर आ जाते हैं 543। तो 543 जो लोकसभा की जो है निर्वाचित सदस्य हैं उसमें 530 जो सदस्य हैं वो राज्यों से हैं और 13 जो सदस्य हैं वो केंद्र शासित प्रदेश से आते हैं। इस बात का भी ध्यान रखिएगा। एक क्वेश्चन और पूछता है कि लोकसभा का जो सीट है वो कब तक नहीं बढ़ेगा, यानी बढ़ेगा, यानी कि जो ये 545 है या 543 जो आता है ये कब तक नहीं बढ़ेगा? तो जो लोकसभा के सीटों का आवंटन है वो 2026 तक नहीं बढ़ेगा। 26 के बाद बढ़ सकता है वो अलग बात है, लेकिन 2026 तक नहीं बढ़ेगा। किस संविधान संशोधन के आधार पर? तो चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 के आधार पर। किसके आधार पर? चौरासीवां संविधान संशोधन 2001 के आधार पर। इस बात का ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग आते हैं, इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा हम बोलते हैं कि पहले जो था वो 21 वर्ष था वोट देने की आयु, उसके बाद 18 वर्ष कर दिया गया। तो ये कब किया गया? तो इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के तहत जो है ना, यह वोट देने की जो आयु है वो 21 वर्ष से घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 326 में इसका वर्णन है। कितने वर्णन है? अनुच्छेद 326 में। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब आ जाते हैं हम लोग सीट के बारे में। तो लोक सभा में सबसे ज़्यादा सीट कहाँ से है? तो सबसे ज़्यादा एक नंबर पर यूपी आता है, दूसरे नंबर पर आपका महाराष्ट्र आता है। यूपी में 80 सीटें हैं, महाराष्ट्र में 48 सीटें हैं। डब्ल्यू बी वेस्ट बंगाल में 42 सीटें हैं, बिहार में 40 सीट है लोक सभा का। उसके बाद जो है और एक आता है पाँचवें नंबर पर, पाँचवें नंबर पर आपका आ जाता है तमिलनाडु, तमिलनाडु आ जाता है, शायद यहाँ पर 38 सीट हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग आते हैं, दिल्ली में 7 सीट है लोक सभा का, अंडमान निकोबार में एक सीट और चंडीगढ़ में एक सीट है। लोक सभा का कार्यकाल, लोक सभा का जो कार्यकाल है वो 5 वर्ष का होता है। लोक सभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? 5 वर्ष का होता है। दूसरी चीज़, लोक सभा एक विघटित सभा है, इसको राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के कहने पर इसको विघटित कर सकता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। लोक सभा का कार्यकाल जो 5 वर्ष का होता है वो चौवालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत यह किया गया है। बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ जो बयालीसवां जो संविधान संशोधन था उसके तहत ये 6 वर्ष का था, इसको किया गया कि 6 वर्ष का किया गया है। लेकिन चौवालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत इसको जो है वो 5 वर्ष का कर दिया गया कि लोक सभा का कार्यकाल कितने वर्ष का रहेगा? 5 वर्ष का रहेगा। चलिए आगे हम लोग आते हैं, लोक सभा का कार्यकाल। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछता है कि अगर लोक सभा का कार्यकाल चल रहा है, ठीक है, और उस समय आपातकाल लागू हो गया, तो हम लोक सभा का कार्यकाल कितने वर्षों के लिए बढ़ा सकते हैं? तो 1 वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है। मगर अगर आपातकाल उस दौरान खत्म हो गया तो आपातकाल खत्म होने की अवधि से, अवधि से 6 माह तक ही हम आगे बढ़ा सकते हैं। 6 माह तक ही लोक सभा का कार्यकाल हम आगे बढ़ा सकते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। लोक सभा के सदस्यों की अर्हता निर्वाचन को लेकर के तो वही वाला है, भारत का नागरिक होना चाहिए, उम्र 25 वर्ष होना चाहिए, पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए, उसके बाद कोई लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, यही सब होता है जो राष्ट्रपति में है, जो उपराष्ट्रपति में है, वही सभी में होता है। अब आगे आते हैं, लोक सभा के सदस्य अपने बीच से ही एक अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चुनाव करते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। लोक सभा के प्रथम अध्यक्ष जो थे वो जीवी मावलंकर थे, जीवी मावलंकर लंकर, इस बात का ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग आते हैं, लोक सभा के अध्यक्ष का एक नियम भी होता है कि जैसे लोक सभा में कोई विधेयक पारित हो रहा है और विधेयक टाई हो गया, यानी कि 25 वोट उधर से 25 वोट उधर से, या दो सौ मान के चलते हैं कि दोनों का मत बराबर हो गया, पक्ष और विपक्ष का मत बराबर हो गया, तो वहाँ पर लोक सभा अध्यक्ष अपना निर्णायक मत देता है, उसको मत देने का अधिकार है। लेकिन कब? जब दोनों टाई हो जाए, दोनों बराबर का वोट बराबर हो जाए, तब लोक सभा अपना लोक सभा अध्यक्ष अपना निर्णायक मत देता है और वो मत सर्वमान्य होता है। आगे आते हैं, कोई धन विधेयक, कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, यह कौन तय करता है? लोक सभा अध्यक्ष तय करता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। कोरम क्या है? तो कोरम है, अनु, कोरम का मतलब उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद सौ में है। सदन की कार्यवाही के लिए सदन का कुल सदस्य का एक बटा दस भाग, कुल सदस्य का एक बटा दस भाग सदन में जब तक उपस्थित नहीं होगा तब तक सदन की कार्यवाही नहीं चलेगी। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं? कोरम बोलते हैं। और कोरम का उल्लेख किसमें है? अनुच्छेद सौ में है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ध्यान रखिएगा। लोक सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन हैं? तो लोक सभा के प्रथम अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर, जिनको जी वी मावलंकर भी कहा जाता है। ठीक है। और लोक सभा के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? ओम बिरला। कौन है? ओम बिरला। आगे हम लोग आते हैं कि यदि कोई व्यक्ति एक साथ संसद एवं विधानमंडल दोनों का सदस्य है तो उसे राज्य के विधानमंडल की सदस्यता कितने दिन के अंदर छोड़ना होगा? अगर वो नहीं छोड़ेगा तो संसद का उसका सदस्यता समाप्त हो जाएगा। तो याद रखिएगा चौदह दिन, चौदह दिन के अंदर उसको राज्य विधानमंडल का सदस्यता को छोड़ना पड़ेगा। अगर वो नहीं छोड़ता है तो उसका संसद का सदस्यता समाप्त हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। फिर एक क्वेश्चन बहुत फेमस है कि अगर कोई व्यक्ति साठ दिनों तक अनुपस्थित हो जाए, संसद में साठ दिन तक वो नहीं आए, तो उसकी क्या हो जाएगी? उसकी सदस्यता समाप्त हो जाएगी। क्या हो जाएगी? समाप्त हो जाएगी। और एक बात ध्यान रखिएगा कि बिना चुनाव लड़े हुए, बिना चुनाव के, ठीक है, चुनाव के कोई भी व्यक्ति कितने दिनों तक मंत्री पर संसद का सदस्य रह सकता है? तो छः माह तक। इस बात का भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन छः माह के अंदर उसको अपना अपना जो है कहीं ना कहीं से अपना जीत दर्ज कराना होगा, सदस्य, संसद का सदस्य बनना होगा, कहीं से कोई ना कोई लोक सभा सीट से उसको जीतना होगा, तभी वो संसद का सदस्य परमानेंट रूप से बन पाएगा। आगे हम लोग आते हैं, संसद की कार्यवाहियों की जांच। एक बात ध्यान रखिएगा, संसद में जो भी कार्यवाही होती है उसका जांच न्यायालय में नहीं किया जा सकता है। ये अनुच्छेद 122 के तहत कहा गया है। जैसे आप देखते होंगे कि संसद में मारपीट तक हो जाता है, मगर उसका बाहर में कोई जांच नहीं होता है। तो वो किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 122 के तहत। संसद में के सत्र में बहुत सी अब भाषाओं का प्रयोग किया जाता है, बहुत से विवाद लगते हैं, वो उन सब का कोई जांच नहीं होता किस अनुच्छेद के तहत? 122 के तहत। आगे हम लोग आते हैं, संसद के दो अधिवेशनों के बीच का जो अंतराल होता है, बहुत फेमस क्वेश्चन है ये वाला। संसद के दो अधिवेशनों के बीच जो सबसे बड़ा अंतराल होना चाहिए वो कितने का होना चाहिए? तो छः माह से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। संसद के दो सदनों के बीच का जो गैप है वो छः माह से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। आगे हम लोग आते हैं, संसद के कितने सत्र होते हैं? तो संसद के तीन सत्र होते हैं, पहला बजट सत्र, दूसरा मानसून सत्र और तीसरा शीतकालीन सत्र। अब आ जाते हैं संसद में प्रस्तुत विधेयक। विधेयक कितने प्रकार के होते हैं? तो चार विधेयक मोस्टली होता है। पहला तो साधारण विधेयक होता है, दूसरा होता है धन विधेयक। धन विधेयक का चर्चा किसमें किया गया है? अनुच्छेद 110 में। तीसरा होता है वित्त विधेयक, इसका चर्चा किसमें है? तो अनुच्छेद 117 में है। और चौथा होता है संविधान संशोधन विधेयक, इसका चर्चा किसमें है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब आगे हम लोग आते हैं, सामान्य विधेयक पर दोनों सदनों में मतभेद होने पर राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक विधेयक बैठक बुलाता है, ठीक ना। यानी कि दोनों सदन में अगर कोई विधेयक आया, दोनों सदन में मतभेद हो गया, तो राष्ट्रपति क्या करेगा कि उसका एक संयुक्त बैठक बुलाएगा, ठीक है। और उस संयुक्त बैठक का जो है वो अध्यक्षता कौन करेगा? लोक सभा अध्यक्ष। अब आ जाते हैं यहाँ पर संयुक्त बैठक बुलाता है। संयुक्त क्या बुलाता है? बैठक। क्या बुलाता है? बैठक। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब आगे हम लोग आते हैं धन विधेयक। धन विधेयक याद रखिएगा केवल लोक सभा में ही पारित होता है, इस बात का भी ख्याल रखिएगा। धन विधेयक को राज्यसभा में नहीं जाता है तथा लोक सभा का अध्यक्ष ही इसका निर्णय, जो निर्णय होता है ना, अंतिम होता है, ये बात ध्यान रखिएगा। लोक सभा अध्यक्ष का ही निर्णय अंतिम होता है। राष्ट्रपति धन विधेयक को रोक नहीं सकता है। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति के ही अनुमति से धन विधेयक पेश किया जाता है, इसलिए राष्ट्रपति उसको रोकता नहीं है। इस बात का भी ध्यान रखिएगा। संविधान में जो है ना, संविधान में संयुक्त विधेयक के लिए हम संयुक्त अधिवेशन बुलाते हैं। सॉरी, संविधान में संविधान संशोधन, संविधान संशोधन के लिए हम संयुक्त अधिवेशन नहीं बुला सकते हैं। धन विधेयक के लिए भी हम संयुक्त अधिवेशन नहीं बुला सकते हैं। संयुक्त अधिवेशन किसके लिए बुलाया जा सकता है? तो संयुक्त अधिवेशन जो है ना, वो साधारण विधेयक पे बुलाया जाता है। किस विधेयक पे बुलाया जाता है? साधारण विधेयक पे। संयुक्त अधिवेशन बुलाता कौन है? तो संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाता है। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति बुलाता है। और इसकी अध्यक्षता कौन करता है? तो लोक सभा अध्यक्ष करता है। लोक सभा का अध्यक्ष करता है। लोक सभा का अध्यक्ष करता है, इसकी अध्यक्षता, इस बात का ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग आते हैं, संयुक्त अधिवेशन अभी तक कितनी बार बुलाया गया है? तो संयुक्त अधिवेशन अभी तक तीन बार बुलाया गया है। कितनी बार बुलाया गया है? तीन बार। और संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो संयुक्त अधिवेशन का प्रावधान अनुच्छेद 108 में है, ये ध्यान रखिएगा। एक क्वेश्चन और पूछता है कि रेल बजट को आम बजट से कब अलग किया गया? तो 1921 ईस्वी में अलग किया गया। कब अलग किया गया? 1921 ईस्वी में। और किस समिति की सिफारिश पर?
तो एकवर्थ समिति की सिफारिश पर। किस समिति की सिफारिश पर? एकवर्थ समिति की सिफारिश पर। अब आते हैं प्रथम बजट जो पेश किया गया था वो किनके द्वारा पेश किया गया था? तो आर के शनमुगम सेट्टी के द्वारा पेश किया गया था। ऐसे इनका नाम है आर के शनमुगम चेट्टी, लेकिन आर के शनमुगम सेट्टी इनको बोला जाता है, तो इसके चलते आर के शनमुगम चेट्टी के द्वारा प्रथम बजट पेश किया गया था। आगे हम लोग आते हैं, बजट कब पेश किया जाता है? तो बजट फरवरी माह में पेश किया जाता है। वित्तीय वर्ष हमारा क्या है? तो वित्तीय वर्ष हमारा एक अप्रैल से इकतीस मार्च है। संसद के प्रथम बैठक का प्रथम घंटा कौन सा काल कहलाता है? तो प्रश्न काल कहलाता है, ठीक है। और प्रश्न काल के बाद का समय जो पाँच से पंद्रह मिनट का होता है वो कौन सा काल कहलाता है? शून्य काल कहलाता है। शून्य काल की अवधारणा जो है वो कहीं से नहीं लिया गया है, ये खुद अपना भारत का है, ये ध्यान रखिएगा, ये खुद अपने भारत का ही बनाया हुआ है। अब आते हैं कुछ समितियों के बारे में, जैसे प्रकलन समिति। प्रकलन समिति का गठन कब हुआ था? 1950 में हुआ था। प्रकलन समिति का गठन कितने वर्षों के लिए होता है? तो एक वर्षों के लिए होता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इसके सदस्य कितने होते हैं? तो प्रकलन समिति में कुल 30 सदस्य होते हैं और ये सभी लोक सभा के सदस्य होते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। आगे हम लोग आते हैं लोक लेखा समिति। लोक लेखा समिति का गठन कब हुआ था? तो 1921 में हुआ था। कब हुआ था? 1921 में हुआ था। 1921 में और क्या हुआ था? तो रेल बजट को आम बजट से अलग किया गया था एकवर्थ समिति के आधार पर। एकवर्थ समिति के आधार पर जो है रेलवे बजट को आम बजट से अलग किया गया था, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके सदस्य लोक लेखा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? 22, 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से। और इसका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? एक वर्ष का। कितने वर्ष का होता है? एक वर्ष का। अब आते हैं लोक उपक्रम समिति। लोक उपक्रम समिति का गठन उन्नीस में किया गया था। इसमें कितने सदस्य होते हैं? पंद्रह, दस लोकसभा से, पांच राज्यसभा से। ये बात का खास ख्याल रखिएगा। अब आगे हम लोग आते हैं भारत में, भारत के संविधान में न्याय की कैसी व्यवस्था है, इस बात का ध्यान रखिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि भारत के संविधान में न्याय की कैसी व्यवस्था है, तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा एकीकृत न्याय की व्यवस्था है, इस बात का ध्यान रखिएगा। न्यायालय की एकल व्यवस्था कहाँ से लिया गया है? न्यायालय की जो एकल व्यवस्था है वो कहाँ से लिया गया है? तो 1935 के अधिनियम से लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? 1935 के भारत शासन अधिनियम से लिया गया है। अब आगे आते हैं, वर्तमान में उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो एक मुख्य न्यायाधीश हैं और 33 अन्य न्यायाधीश हैं, यानी कि टोटल कितने हैं? 34, ध्यान रखिएगा। अब इसमें एक नोट पॉइंट है कि 2019 के संशोधन विधेयक के द्वारा 31 से 34 किया गया था। 2019 तक कितने थे? 31 थे। फिर 2019 में एक संशोधन किया गया और उसमें 31 से कितना कर दिया गया? 34, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश और 33 अन्य न्यायाधीश होते हैं। आगे उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? तो या तो भारत का राष्ट्रपति दिलाएगा या राष्ट्रपति के द्वारा जिसको भी अपॉइंट किया जाएगा वो उनको शपथ दिलाएगा। न्यायाधीशों को पदमुक्त कौन करता है? तो पदमुक्त यानी कि जो हटाने की प्रक्रिया है या संख्या बढ़ाने की प्रक्रिया है, संख्या बढ़ाने की प्रक्रिया है, ये सभी किसके है? तो संसद के द्वारा है। क्या है? संसद के पास यह पावर है। अब यहाँ पर ध्यान रखिए, न्यायाधीश अपना पद मुक्त जो अपना त्याग पत्र देते हैं वो किसको देते हैं? राष्ट्रपति को देते हैं। संसद के न्यायाधीश अगर त्याग पत्र देना है उनको तो वो किसको देंगे? राष्ट्रपति को देंगे। और जो हटाने की प्रक्रिया है वो संसद में होगा, वही दो बटा तीन बहुमत से, जो विशेष बहुमत चलता है वही दो बटा तीन बहुमत से चलेगा हर सदन में। आगे हम लोग आते हैं कि मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना है। तो मुख्य न्यायाधीश का आपका वेतन है 2.8 लाख, यानी कि दो लाख अस्सी हजार रुपये। और अन्य न्यायाधीश जो होते हैं उनका वेतन कितना है? तो अढ़ाई लाख रुपए। अब आते हैं कि नागरिकों के मौलिक अधिकार का संरक्षक प्लस भारतीय संविधान का संरक्षक किसको कहा जाता है? तो उच्चतम न्यायालय को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? उच्चतम न्यायालय को। ये आपसे क्वेश्चन पूछेगा, एक दो बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा हुआ भी है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की पद अवधि कितनी होती है? तो याद रखिएगा अधिकतम पैंसठ वर्ष होता है। कितना होता है? अधिकतम पैंसठ वर्ष होता है। अब आते हैं उच्च न्यायालय, तो यहाँ पर दोनों साथ में है, तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पद अवधि कितनी होती है? तो उच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश है उसका तो पैंसठ वर्ष होता है, लेकिन जो अन्य न्यायाधीश होते हैं उनका क्या होता है? बासठ वर्ष होता है। कितना होता है? बासठ वर्ष होता है। आगे हम लोग आते हैं भारत में उच्च न्यायालय का उद्घाटन कब हुआ था? ये क्वेश्चन में थोड़ा सा पेच होता है। भारत में उच्चतम न्यायालय का स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुआ था, ठीक है, लेकिन इसका न्यायालय का उद्घाटन, कहने का मतलब कि यहाँ पर से जो है अब यहाँ पर न्याय का काम किया जाएगा, वो हुआ था 28 जनवरी 1950 से शुरू हुआ था। उद्घाटन कब हुआ था, मतलब जो है स्थापना कब हुआ था, तो 26 जनवरी 1950 को, जिस दिन हमारा संविधान लागू हुआ था। और इसका कार्य का कार्य कब से शुरू किया गया था, तो 28 जनवरी 1950 से। अब आ जाते हैं भारत की कार्यपालिका, ये भाग 6 में है। आगे क्या है कि राज्य का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, तो राज्य का संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल होता है। देश का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है, राष्ट्रपति होता है। और केंद्र सरकार का राज्यपाल प्रतिनिधि भी होता है। क्यों? क्योंकि इसको राष्ट्रपति अपॉइंट करता है। कौन अपॉइंट करता है? राष्ट्रपति। चलिए आगे आते हैं राज्यपाल की नियुक्ति से रिलेटेड क्वेश्चन। तो राज्यपाल की नियुक्ति किस अनुच्छेद के तहत है? तो अनुच्छेद 155 के तहत है। इसकी नियुक्ति करता कौन है? तो राष्ट्रपति करता है। इसकी नियुक्ति कब तक होती है या किसका कार्यकाल कब तक होता है राज्यपाल का? तो 5 वर्ष या राष्ट्रपति की इच्छा तक। ये ज्यादा ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति की इच्छा तक ही होता है। राष्ट्रपति जब तक चाहेगा तभी तक राज्यपाल किसी राज्य में राज का संवैधानिक प्रमुख रहेगा। राज्यपाल अपना त्याग पत्र किसको दे सकता है? तो याद रखिएगा, राष्ट्रपति उसको वहां पर बैठाता है तो राष्ट्रपति को ही त्याग पत्र देगा। अब आते हैं कि नियुक्त होने, राज्यपाल की नियुक्ति के लिए न्यूनतम आयु कितनी है? तो जो राष्ट्रपति का है पैंतीस वर्ष है। अब इसको राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? तो जिस राज्य में जाएगा उस राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश उसको शपथ दिलाएगा, ये ध्यान रखिएगा। राज्य के सभी, जैसे देश के सभी कार्यकारी कार्य जो होते हैं वो राष्ट्रपति के नाम से होते हैं, उसी तरीके से राज्य का जितना भी कार्यकारी कार्य है वो राज्य सरकार किसके नाम से करती है? राज्यपाल के नाम से करती है। किसके नाम से करती है? राज्यपाल के नाम से करती है। राज्यपाल के द्वारा किसकी, किनका किनका नियुक्ति किया जाता है? तो एक तो मुख्यमंत्री का किया जाता है, उसके बाद अन्य मंत्री के लोग का किया जाता है, राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति किया जाता है राज्यपाल के द्वारा, राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य का नियुक्ति किया जाता है, ये ध्यान रखिएगा। राज्य के जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनके कुलपति की भी नियुक्ति राज्य के राज्यपाल के द्वारा ही किया जाता है। अब आगे आते हैं, लेकिन इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा कि राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों को हटाने का हटाने का जो पावर है वो राज्यपाल के पास नहीं है। इस बात का खास ख्याल रखिएगा, राज्यपाल के पास नहीं है। उनको कौन हटाएगा? तो उनको हटाएगा राष्ट्रपति। कौन हटाएगा? राष्ट्रपति। संघ राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य एवं अध्यक्ष को कौन हटाएगा? तो राष्ट्रपति हटाएगा। आगे हम लोग आते हैं, राज्य के विधानसभा को भंग करने का अधिकार प्लस सत्रावसान, मतलब कि सत्र को समाप्त करने का या सत्र बुलाने का जो अधिकार है, ये तीनों अधिकार किसके पास है? राज्यपाल के पास है। राज्य के विधानसभा का विघटन किस अनुच्छेद के तहत है? अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत। और लोकसभा का विघटन किस अनुच्छेद के तहत है? अनुच्छेद पचासी के तहत है। राज्यपाल अध्यादेश कब जारी, किस अनुच्छेद के तहत जारी करता है? तो राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है अनुच्छेद दो सौ तेरह के तहत। आपको हम उसमें बताए होंगे कि राष्ट्रपति राष्ट्रपति जो होता है वो अनुच्छेद किसके तहत जारी करता है? एक सौ तेईस के तहत। किसके तहत? एक सौ तेईस के तहत। अब दो को इधर कर दीजिए, एक को उधर कर दीजिए, तो दो सौ तेरह अनुच्छेद के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी करता है। राष्ट्रपति एक सौ तेईस अनुच्छेद के तहत और राज्यपाल दो सौ तेरह अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है। आगे हम लोग आते हैं, अध्यादेश की अंतिम अधिकतम समय सीमा कितनी होती है? तो छह सप्ताह होती है। कितनी होती है? छह सप्ताह होती है। राज्यपाल की क्षमा शक्ति, ये ध्यान रखिएगा, क्षमा शक्ति में मृत्युदंड शामिल नहीं है। राष्ट्रपति मृत्युदंड को माफ कर सकता है, मगर राज्यपाल के पास इतना पावर नहीं है कि वो मृत्युदंड को माफ कर सके। अब आगे आते हैं, अनुच्छेद एक के तहत मंत्रिपरिषद राज्यपाल को सलाह देने के लिए ही व्यवस्था किया गया है कि एक अनुच्छेद के तहत मंत्रिपरिषद राज्यपाल को सलाह देगी। राष्ट्रपति को सलाह मंत्रिपरिषद जो केंद्र का है, ये जो राज्यपाल को देगी वो राज्य का मंत्रिपरिषद देगी, और राष्ट्रपति को किसका मंत्रिपरिषद देगी? केंद्र की, जो किस अनुच्छेद के तहत है? अनुच्छेद चौहत्तर के तहत है। अब आगे आते हैं, राज्य के मंत्रिपरिषद का प्रधान कौन होता है? तो मुख्यमंत्री होता है। कौन होता है? मुख्यमंत्री। राज्य के महाधिवक्ता की नियुक्ति कौन करता है? राज्य का राज्यपाल करता है। एक क्वेश्चन और आता है कि राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी कौन होता है? तो राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी राज्य का महाधिवक्ता होता है, ये ध्यान रखिएगा। आपसे एक और पूछेगा कि वर्तमान में कितने राज्य में द्विसदनात्मक विधानमंडल है? ठीक है, जिसमें द्विसदनात्मक विधानमंडल कहने का मतलब कि वहां विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है, सभा भी है और परिषद भी है। क्या है? परिषद भी है। तो ये दोनों किसमें है? तो कितने राज्य हैं? छह राज्य हैं। सबसे पहला यूपी, फिर बिहार, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक, फिर आंध्र प्रदेश और फिर तेलंगाना। इन छह राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल हैं। अब आगे आते हैं राज्य की, की हम बात जब कर ही रहे हैं तो राज्य में क्या है? तो राज्य में जो उच्च सदन होता है वो विधान परिषद को कहा जाता है। ये अस्थायी सदन होता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो छः वर्षों का, और वही दो वर्षों पर एक बटा तीन सदस्य को रिटायर कर दिया जाता है। अब निम्न सदन, निम्न सदन किसको कहा जाता है? तो विधानसभा को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? विधानसभा को। अब आगे आते हैं, विधान परिषद बनने की योग्यता क्या है? तो वही वाला है, भारत का नागरिक होना चाहिए, तीस वर्ष से कम उम्र होना चाहिए, कम से कम सॉरी कम से कम तीस वर्ष उम्र होना चाहिए, कोई भी लाभ के पद पर ना होना चाहिए, फिर जो है पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए। अब आगे आते हैं, विधानसभा का अधिकतम एवं न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी है? तो विधानसभा की अधिकतम सदस्य संख्या जो है वह 500 कर सकते हैं और न्यूनतम 60 हो सकता है, लेकिन कुछ कुछ राज्यों में 60 से भी कम है, जैसे गोवा है, मिजोरम है, इन सबों में और बहुत से राज्य हैं, इन सबों में 40 है, गोवा में 40 है, मिजोरम में 40 है, बाकी नागालैंड वगैरह हो गया, इन सब में कम ही कम है। आगे, राज्य विधानसभा की अवधि पाँच वर्ष है, परंतु इसको राज्यपाल मुख्यमंत्री के सलाह पर कभी भी विघटित कर सकता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। और लोक सभा के बारे में क्या था कि लोक सभा को भी राष्ट्रपति विघटित कर सकता है, किसकी सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर। किसकी सलाह पर? प्रधानमंत्री की सलाह पर। आगे हम लोग आते हैं, आपातकाल में आपातकाल में विधानसभा का कार्यकाल वही होता है, एक वर्ष के लिए बढ़ाया जा सकता है, मगर आपातकाल जैसे ही खत्म हो जाएगा तो छः महीने से ज़्यादा विधानसभा का कार्यकाल नहीं बढ़ा हुआ रहेगा। किस अनुच्छेद के तहत है? अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत है। विधानसभा के सदस्य की न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो पच्चीस वर्ष होती है। अगर कोई सदस्य साठ दिन तक अनुपस्थित रहता है सदन से तो उसकी सदस्यता क्या हो जाएगी? समाप्त हो जाएगी। क्या हो जाएगी? समाप्त हो जाएगी। आगे हम लोग आते हैं कि जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष हैं वो एक दूसरे को संबोधित करके एक दूसरे त्याग पत्र देते हैं। यानी कि विधानसभा का जो अध्यक्ष है वो उपाध्यक्ष को संबोधित करके देता है अपना त्यागपत्र, और उपाध्यक्ष अध्यक्ष को संबोधित करके अपना त्यागपत्र देता है। ये ध्यान रखिएगा। राज्य के धन विधेयक केवल किसमें पेश किए जाते हैं? विधानसभा में। उसी तरीके से जिस तरीके से लोकसभा में ही केवल धन विधेयक को लाया जाता था, लाया जाता था ना, ध्यान है ना, लोकसभा में ही केवल धन विधेयक को लाया जाता था। विशेष राज्य का दर्जा, विशेष राज्य का दर्जा क्या है? आप लोग बहुत देखते होंगे विशेष राज्य के दर्जे के लिए मांग होती है। विशेष राज्य का दर्जा क्या है? तो विशेष राज्य का जो दर्जा है ना वो किस आधार पर दिया जाता है, ये क्वेश्चन पूछता है, तो गॉडगिल फॉर्मूले के आधार पर दिया जाता है। और अभी तक कितने राज्यों को विशेष राज्य का दर्जा मिला है? तो कुल ग्यारह राज्यों को। कितने राज्यों को? ग्यारह राज्यों को। एक क्वेश्चन और कि कौन सा एक ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका अपना उच्च न्यायालय है? तो कौन है? दिल्ली है। कौन है? दिल्ली है। अब आते हैं, अब केंद्र शासित प्रदेश कौन कौन है? तो केंद्र शासित प्रदेश अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, दिल्ली है, लक्षद्वीप है, पुदुचेरी है, चंडीगढ़ है, जम्मू कश्मीर है और लद्दाख है। फिर दादर और दादर नागर हवेली और दमन दीव, ये एक हो गया है तो एक है। टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? आठ हैं। अब आ जाते हैं यहाँ से, यहाँ से एक क्वेश्चन रहता ही रहता है। राज्य पंचायतों के लिए एक कदम उठाएगा या उसके संगठन के लिए एक कदम उठाएगा, यानी कि पंचायत का गठन करेगा, ये किस अनुच्छेद के तहत कहा गया है? तो अनुच्छेद चालीस के तहत कहा गया है। और अनुच्छेद चालीस किस में आता है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व में आता है। अब आते हैं पंचायती राज की शुरुआत। तो पंचायती राज की जो शुरुआत है वो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले में किया गया था। किस समिति की सिफारिश पर? तो बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर किया गया था। आगे हम लोग आते हैं, पंचायती राज आपसे पूछेगा कि कैसी संस्था है, द्विस्तरीय है, त्रिस्तरीय है, चतुर्थ स्तरीय है। तो ये त्रिस्तरीय संस्था है जिसमें पहला ग्राम पंचायत, फिर पंचायत समिति और जिला परिषद, ये तीन होते हैं।
अब आगे आते हैं तो इसका निर्वाचन की न्यूनतम आयु कितनी है? तो इसमें खड़ा होने के लिए पंचायत के चुनाव में 21 वर्ष होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 21 वर्ष होना चाहिए। आगे हम लोग आते हैं नगर पालिका। तो नगर पालिका जो होता है वो चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा संविधान के भाग 9 तथा अनुसूची 12 में इसको जोड़ा गया है। नगर पालिका का उल्लेख कितना है? तो भाग 9 में और अनुसूची 12 में, ये ध्यान रखिएगा। देश के प्रथम वित्त आयोग कौन बने थे? तो केसी नियोगी बने थे। सॉरी, देश के प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बने थे? तो केसी नियोगी बने थे। इस बात का ख्याल रखिएगा, ये पूछता है। आगे हम लोग आते हैं कि इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा मतदान करने की जो आयु है वो 21 वर्ष से घटाकर कितना कर दिया गया था? 18 वर्ष कर दिया गया था। निर्वाचन आयोग की व्यवस्था कितने अनुच्छेद में किया गया है? तो अनुच्छेद 324 में निर्वाचन आयोग का गठन व्यवस्था किया गया है। मुख्य निर्वाचन आयुक्त तथा अन्य निर्वाचन आयुक्तों का कार्यकाल कितना होता है? तो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु। कितना? छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु। अब आते हैं, एक आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि संघ की राजभाषा कौन सी है? तो राजभाषा हिंदी और लिपि कौन सी है? देवनागरी, ये ध्यान रखिएगा। अब आते हैं, प्रथम राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया? तो 1955 में। किनके निर्देशन में? तो बी जी खरे के निर्देशन में। किनके निर्देशन में? बी जी खरे। प्रथम राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया? 1955 में, ये बात ध्यान रखिएगा। आगे भाषाओं का वर्णन, तो भाषाओं का वर्णन किस अनुसूची में है? तो आठवीं अनुसूची में। कितनी भाषाओं का? कुल 22 भाषाओं का। अब इस 22 भाषा में आपसे पूछता है कि किस भाषा को कब जोड़ा गया, तो वो तीनों एक साथ हम दे दिए हैं। इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के तहत सिंधी को जोड़ा गया। इकहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया। ठीक है, और बानवेवा संविधान संशोधन 2003 के तहत चार भाषाओं को जोड़ा गया, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, ये चार भाषाओं को जोड़ा गया, ध्यान रखिएगा। अब आते हैं संघ लोक सेवा आयोग। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य की नियुक्ति किसके द्वारा किया जाता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा। संघ लोक सेवा आयोग UPSC, UPSC union public service commission, और इसके अध्यक्ष की जो अवधि होती है वो कितनी होती है? तो छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक, ये ध्यान रखिएगा। अब इसी तरीके से कह सकते हैं कि आगे हम लोग आते हैं कि राज्य की राज्य लोक सेवा आयोग जो है उसके अध्यक्ष एवं सदस्य, तो इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल करता है। इसका कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो या तो छः वर्ष होगा, नहीं तो बासठ वर्ष की अवधि तक होगा। यूपीएससी का पैंसठ वर्ष और जो भी स्टेट पीसीएस होता है उसका बासठ वर्ष। और इनको हटाएगा कौन? तो राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य को हटाएगा कौन? राष्ट्रपति। ये हम ऊपर भी बताए हैं कि इनको हटाने का पावर किसके पास है? राष्ट्रपति, न कि रा, राज्यपाल। ये ध्यान रखिएगा, राज्यपाल इनको नहीं हटा सकता है।
तो इतना से ज़्यादा क्वेश्चंस आपसे पॉलिटी में नहीं पूछेगा, जो भी क्वेश्चंस रहेगा वो इसी के अंतर्गत में रहेगा। कुछ थोड़ा सा क्या है कि अनुच्छेद है जो कि महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण जो भी अनुच्छेद है वो इसमें कवर हो चुका है। कुछ चीज़ें और हैं तो वो आपको सेट से क्लियर हो जाएगा। इतना अगर आप ख्याल रखते हो तो पॉलिटी में कहीं ना कहीं जो भी क्वेश्चन आएगा वो यहाँ से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इससे ज़्यादा क्वेश्चंस आपको नहीं पूछा जाएगा क्योंकि पॉलिटी से दो तीन क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं। मोस्टली प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और वहाँ से जो भी क्वेश्चंस आ रहा है उन सबको हमने इस video में नोट करवा दिया है। आप इस video को पूरा ज़रूर देखें, ऐसा नहीं है स्किप कर करके देखिएगा तो प्रॉब्लम आप ही को होगा। तो स्किप करके बिल्कुल ना देखें, 10-15 मिनट 20 मिनट का video होगा, आप इसको कंटिन्यू देखते रहें, ठीक है। ये आपका पॉलिटी का लास्ट video है। हाँ, एक चीज़ और है सर, आज जो है वो दो बजे से, दो बजे से आपका जो है एक जीडी का सेट, सेट चलेगा, सॉरी सेट कह रहे हैं, जीडी चलेगा, ग्रुप डिस्कशन, जिसमें हम साइंस स्टार्ट किए हुए हैं। क्या स्टार्ट किए हुए हैं? साइंस स्टार्ट किए हुए हैं, बायोलॉजी, क्या है? बायोलॉजी, एक घंटे का चलेगा बायोलॉजी का। तो यहाँ से आप इसको देख सकते हैं दो बजे के लगभग। अब यहाँ पर आते हैं कि टारगेट ssc GD के लिए जो भी पॉलिटी का था वो हम आपको दे चुके हैं। अगर आपने video देखा तो उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप video को लास्ट तक देखें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें, video को लाइक करें, जो भी दिक्कत आता है वो कमेंट करें, आपका एक एक कमेंट का रिप्लाई हम देंगे, आप निश्चिंत रहें। अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम आईडी से ज़रूर जुड़िए, Rojgar with saket 2371 से, वहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ मिलता रहेगा, आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट video में एक नेक्स्ट topic के साथ। तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक आप, आपके एग्जाम के लिए, और तैयारी जम करके करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद।